अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं आप सबका अपना चैनल budgies parrotsinformation, जहां मैं लेके आती हूं आपके लिए और आपके बर्ड्स के लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव videos. तो व्यूवर्स, आज का मेरा टॉपिक भी ज़रा ब्रीडर पेयर्स से रिलेटेड ही है कि उनको आपने क्या soft food देनी है। पहले मैं हमेशा बात करती हूँ कि आपने उनसे अच्छी ब्रीड कैसे लेनी है। आज जस्ट हम आज के टॉप जो आज का मेरा टॉपिक है वो जस्ट soft food पे है कि कौन सी ऐसी soft food है जो आपने अपने बर्ड्स को देनी है, स्पेशली ब्रीडर पेयर को देनी है आपने, कि जिससे वो आपको बहुत अच्छी ब्रीड देंगे और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी रहेंगे। जो चीज़ें मैं अपने बर्ड्स को दे रही हूँ मैं वही आपके साथ शेयर करूँगी। इसके लिए मेरे साथ एंड तक कनेक्टेड रहिएगा ताकि आप जान सकें कि जो soft food मैं बनाने जा रही हूँ उसे आपने किस तरह से बनाना है। बहुत ईजी है, कोई मुश्किल नहीं है। सबसे पहले आप क्या करेंगे, आप कुछ दालें ले लेंगे। वो आप पे डिपेंड करता है करता है कि आपके जो पेयर्स हैं, आपके जो बर्ड्स हैं, वो कौन सी दालें बहुत अच्छे से खाते हैं, कौन सी उन्हें बहुत पसंद है, आप वही ऐड कर लें। तीन से चार दालें आप ले लें, जैसे कि मैं लेती हूँ, मैं वो आपको बताती हूँ। मैं लेती हूँ लोबिया, मैं लेती हूँ मूंग की दाल और साथ में चने की दाल, और नंबर फोर पे जो मैं चीज़ लेती हूँ वो मैं गंदम लेती हूँ। इन तमाम चीज़ों को आपने क्या करना है, कुछ फ्रेंड्स इस तरह से करते हैं कि इन दालों को रात भर भिगो देते हैं, सुबह अपने बर्ड्स को दे देते हैं। लेकिन हमने अपने ब्रीडर पेयर्स को ऐसे दालें कभी भी नहीं देनी होती क्योंकि उनकी तासीर थोड़ी बदल जाती है। अगर आप इनको थोड़ा सा बॉयल कर लेंगे तो उनकी तासीर गर्म हो जाएगी। वैसे तो गंदम की तासीर ठंडी होती है, लेकिन जैसे ही आप उन्हें बॉयल कर लेंगे इन तमाम दालों को तो उनकी तासीर गर्म हो जाएगी। तो आपने अपने ब्रीडर पेयर्स को गर्म चीज़ें प्रोवाइड करनी होती हैं ताकि वो हीट पर आएँ। तो आपने अपने बर्ड्स को क्या करना है कि ये जो चारों मैंने आपको दालें बताई हैं इनको आपने थोड़ा भिगो लेना है। भिगोने के बाद पहले तो आप अच्छे से वॉश करेंगे तीन से चार पानी, और then आप जब बॉयल करेंगे तो इसमें एक झाग आना शुरू हो जाएगी। वो झाग आप ऊपर से उतार दें, फिर इनको एक से दो बॉयल आने दें कि बहुत नरम नहीं करना है आपने, आपने इनको बस थोड़ा सा बॉयल देना है। उसके बाद या तो आप इन्हें ड्राई कर लें थोड़ा सा किसी हवादार कपड़े पे फैला के, थोड़ा हवा में, कि धूप में नहीं ड्राई करना, जस्ट कि इनमें नमी ना रहे, वो चिपचिपी ना हो, आपके हाथों को ना चिपके, अलग अलग हो जाए। उसके लिए आपने इनको ज़रा सा ड्राई करना है। Then आपने क्या चीज़ें उसमें ऐड करनी है, आप ये चीज़ गौर से सुनिएगा। मैं इसमें ऐड करूँगी दो एग्स लूँगी, उन्हें मैंने बॉयल कर लिया है, वो मैश करने के बाद मैं इस इन्हीं दालों में ऐड कर दूँगी, ठीक है। वो जो आपकी बॉयल दालें हैं वो आप हाथों से उन्हें मसलेंगे, वो थोड़ी थोड़ी मतलब धड़धड़ी सी हो जाएंगी, जैसे कुटी हुई होती है ना, इस तरह से हो जाएंगी कि बहुत बड़े ग्रेन्स नहीं रहेंगे उसके।
तो आप उसमें बॉयल एग मैश करके ऐड कर देंगे। देन वो जो दो छिलके हैं, एग शेल्स हैं, उनको भी मैं बारीक पाउडर पीस के उसी में ऐड कर दूँगी। उसके बाद मैंने और जो क्या चीज़ इसमें ऐड करनी है, अगर आप अपने बर्ड्स को कोई विटामिन दे रहे हैं
तो मैं भी जैसे कि प्राइम है, उसके अलावा भी बहुत से मल्टी विटामिन्स हैं, कैल्शियम हो गया, कुछ भी जो आप अपने बर्ड्स को देते हैं तो आप तकरीबन तीन से चार चुटकी के करीब इसी soft food में ऐड कर देंगे, ठीक है। और उसके साथ लेकिन आपने एक बात अपने माइंड में रखनी है कि आप अपने बर्ड्स को एक साथ तमाम वाइटा मल्टी विटामिन्स ऐड करके नहीं देंगे। जस्ट जो दालें मैंने आपको भिगोने को बताया था वो, और उसके साथ आप एग को अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। और उसके साथ मैं क्या करती हूँ, ब्रेड क्रम्स यूज़ करती हूँ, मैं इसमें ब्रेड ब्रेड क्रम्स ऐड कर देती हूँ कि जो ये हमारी दालें जो हम soft food बना रहे थे, अगर थोड़ी सी ये ज़्यादा ही चिपचिपी या गीली गीली है तो जब हम उसमें ब्रेड क्रम्स ऐड करेंगे बजाय ब्रेड के, तो वो इसको थोड़ा ड्राई कर देंगे जो आपके बर्ड्स इजीली खा लेंगे। और आप एक टाइम में एक ही इसमें विटामिन्स या एक ही कैल्शियम जो भी ऐड करना है वो एक चीज़ ऐड करेंगे, आप तमाम तर चीज़ें इसमें नहीं ऐड कर देंगे। एकदम से आप अपने बर्ड्स को अगर तमाम विटामिन्स कोई भी इसमें फार्मूला ऐड करके दे रहे हैं तो वो उनके लिए नुकसानदेह भी साबित हो सकता है।
तो ब्रेड क्रम्स ऐड करने के बाद एक और चीज़ जो मैं इसमें ऐड करती हूँ वो है ब्लैक पेपर का पाउडर। वो तकरीबन मैं हाफ़ टी स्पून लेती हूँ और वो मैं इस तमाम जो soft food मैंने बनाई है उसमें मैं मिक्स कर देती हूँ, क्योंकि मेरे पास कुछ पट्ठे भी हैं, कुछ चिक्स भी हैं, कुछ छोटे भी हैं, अडल्ट हैं, तो उन सब के लिए ये नहायत ज़रूरी है। अगर साथ ही साथ इसमें अगर आप दालचीनी का पाउडर भी हाफ़ टी स्पून ऐड करते हैं तो आपको मज़ीद कोई इसमें विटामिन्स या कोई मेडिसिन ऐड करने की ज़रूरत ही नहीं रहती है, जो उनके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशिएंट है। बहुत इजी रेसिपी है ये एक soft food की, जो आप अपने Breeder पेयर को देंगे तो वो आपको बहुत अच्छी ब्रीड भी देंगे और बहुत ज़्यादा हेल्दी चिक्स भी होंगे और एग्स भी बहुत ज़्यादा ले करेंगे अगर आप उन्हें इसी तरह से soft food देते रहेंगे।
अब बात आ जाती है कि आपने कब देनी है और कितनी क्वांटिटी में बनानी है। व्यूवर्स, ये मैं आपको बताऊं कि आपने फ्रेश बनानी है। जब भी आपने अपने बर्ड्स को देनी है तो आप पेयर्स के हिसाब से देंगे। एक पेयर को मैं तकरीबन वन टेबल स्पून के करीब देती हूँ यही soft food, या उनको डेली आप अगर दे रहे हैं तो वन टेबल स्पून इनफ है। और मैं क्या करती हूँ कि मैं वीकली उनकी डाइट भी चेंज करती हूँ। एवरी संडे मैं कुछ ना कुछ स्पेशल डाइट उन्हें बना के देती हूँ। जैसे कि आज मैंने आपको एक रेसिपी ये बताई कि इस तरह से आपने उनके लिए soft food बनानी है। इसमें आपने चंद दालें ली, उन्हें बॉयल किया और आपने उसका धरधरा सा पाउडर बनाया। उसी में आपने दो बॉयल एग्स ऐड किए, एग शेल्स पाउडर ऐड किया, ब्लैक पेपर ऐड की और उसके साथ ही साथ आपने दालचीनी का पाउडर ऐड किया।
और अगर आप कोई कैल्शियम वाइटामिन अगर अपने बर्ड्स को देना चाह रहे हैं, आपको लग रहा है कि कोई कमी है, तो आप वो दे सकते हैं। एवियन का कैप्सूल ऐड करके दे सकते हैं। ये आप पे डिपेंड करता है कि आपके बर्ड्स में आपको किस चीज़ की कमी महसूस हो रही है। उसके साथ साथ अगर आप सनलाइट भी प्रोवाइड कर रहे हैं, ये soft food भी दे रहे हैं, तो आपके बर्ड्स बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होंगे और बहुत ज़्यादा एग्स भी ले करेंगे और तमाम के तमाम एग्स फर्टाइल होंगे। और जो आपने उसमें एग ऐड किया है और उसके साथ एगशेल्स पाउडर ऐड किया है, वो आपके लिए इतना बेनिफिशिएंट है आपके बर्ड्स के लिए कि आपके बर्ड्स एग्स ले करेंगे बहुत क्वांटिटी में, साथ ही साथ तमाम के तमाम एग्स फर्टाइल भी होंगे। मींस कि इनफर्टिलिटी का इशू बिल्कुल भी नहीं आएगा, जैसे कि डेड इन शेल हो जाना या एग्स का क्वांटिटी कम होना, ये तमाम जो इश्यूज़ हैं बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे और आपके बर्ड्स बहुत ज़्यादा एक्टिव भी होंगे कि जब आप उसमें एवियन का कैप्सूल ऐड करके अपने बर्ड्स को दे रहे हैं तो ये तमाम की तमाम चीज़ें जो है आपके बर्ड्स को protein, vitamins, potassium, omega three, उसके बाद ओमेगा सिक्स और आयरन, फास्फोरस की तमाम चीज़ें, मैग्नीशियम, इन तमाम दालों में से और एग से, एग तो आप जानते हैं कि कंप्लीट डाइट है एक तरह से कि आपके बर्ड्स को हर तरह से एनर्जेटिक है, उनके लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी मिलेगी इससे। होपफुली आपको मेरी आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी और आपको समझ अपने आ गया होगा कि किस तरह से आपने अपने Breeder पेयर को क्या soft food देनी है। तो आप चाहें तो डेली बेसिस पे भी वन टेबल स्पून दें, नहीं तो अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में दे रहे हैं और ज़्यादा चीज़ें भी ऐड करें तो आप एवरी संडे दें कि एक डे आप रखें कि जब आप स्पेशल soft food बना के अपने Breeder पेयर्स को देंगे, जो कि उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है ब्रीड लेने के लिए। और आपने हर चीज़ को गर्म करके देना, मतलब कि बहुत ज़्यादा उसको ठंडा भिगो के नहीं देना, बॉयल करेंगे तो उसकी तासीर गर्म होगी, तो उस टाइम पे हमने उन्हें गर्म चीज़ें प्रोवाइड करनी होती है। तो व्यूअर्स, ये थी मेरी आज की छोटी सी वीडियो जिसमें मैंने आपसे शेयर किया कि Breeder पेयर्स की किस तरह से केयर करनी है। होपफुली आपको बहुत पसंद आई होगी। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं आपसे किसी नई वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।